आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है प्रॉब्लम Reciprocal Apportionment, यानी कि इस क्वेश्चन के अंदर हम Reciprocal Apportionment method के तहत एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम Reciprocal Apportionment की अगर बात करते हैं तो ये एक ऐसा मेथड है जिसके ज़रिए Apportionment की जाती है अमंग इंटरडिपेंडेंस डिपार्टमेंट, सर्विस डिपार्टमेंट जो एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट होते हैं और इनकी कॉस्ट को रिकग्नाइज किया जाता है जब हम कॉस्ट को प्रोरेट या डिवाइड कर रहे होते हैं। यानी कि अगर सर्विस डिपार्टमेंट एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट है तो उनकी कॉस्ट को चार्ज करते हुए हम उनकी इंटरडिपेंडेंस को देखेंगे। इसको समझने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। अगर हमारे पास चार डिपार्टमेंट हैं, दो सर्विस और दो प्रोडक्शन के, तो जब हम सर्विस डिपार्टमेंट वन की कॉस्ट को चार्ज करेंगे तो बाकी तीनों डिपार्टमेंट्स के ऊपर चार्ज कर देंगे, और जब सर्विस डिपार्टमेंट टू की कॉस्ट को चार्ज करेंगे या प्रोरेट करेंगे तो हमने सर्विस डिपार्टमेंट वन के ऊपर भी इसकी कॉस्ट को चार्ज करना है और साथ साथ प्रोडक्शन डिपार्टमेंट नंबर वन टू को तो होगी ही। तो इसके अलावा हमने पिछले वीडियोस के अंदर देखा था कि Reciprocal Apportionment method के हमारे पास दो मुख्तलिफ मेथड थे जिनके ज़रिए हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। अब अब अगर हम बात करें मेथड्स की तो हमारे पास दो मेथड आते हैं Reciprocal Apportionment के, एक है रिपीटेड और एक है algebraic। रिपीटेड के अंदर ये होता है कि जी जो कॉस्ट होती है सर्विस डिपार्टमेंट्स की वो बार बार एक दूसरे के ऊपर चार्ज की जाती है, कब तक? जब तक कि वो चार्ज या वो अमाउंट है सॉरी ख़त्म ना हो जाए। और algebric method के अंदर क्या होता था, इसके अंदर क्या होगा जो अभी इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि cost of interdependence department is determined by simultaneous equation, यानी कि सर्विस डिपार्टमेंट वन और टू की जो टोटल कॉस्ट है एक दूसरे के ऊपर चार्ज करने के बाद वो कितनी आएगी, वो हम उसके लिए साइमल्टेनियस इक्वेशन यानी कि algebraic इक्वेशन ड्राइव करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम algebric method को यूज करेंगे और रिपीटेड Apportionment method के ऊपर हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं। तो चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। हमें जी क्वेश्चन दिया गया है कि जी जोहेब इंडस्ट्री लिमिटेड के दो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है ए और बी, और इसके अलावा दो इंटरडिपेंडेंट सर्विस डिपार्टमेंट है आर एक्स और वाई, उनके बारे में बताया गया। और ये कहा गया है कि जी इनकी जो कॉस्ट है वो इन बेसिस के ऊपर या परसेंटेज के हिसाब से अपोर्शनड होगी या उसको चार्ज करेंगे। सर्विस डिपार्टमेंट एक्स की कॉस्ट 50% ए, 30 बी और 20% वाई को चार्ज की जाएगी। इसके साथ साथ वाई के लिए बताया गया कि 40% ए को, 50% बी को और 10% डिपार्टमेंट एक्स को चार्ज की जाएगी। इसके अलावा जो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन जब हुई थी तो इन डिपार्टमेंट्स को जो कॉस्ट चार्ज की गई थी वो भी बताई गई है। तो रिक्वायरमेंट में पूछा गया है कि फैक्ट्री ओवरहेड की कॉस्ट बताई किसके लिए, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए, उसके लिए वर्कशीट भी बनानी पड़ेगी। और जो मेथड यूज करने हैं रिपीटेड Apportionment method और algebraic method. Repeated Apportionment method जिस तरह पहले बताया कि पिछली वीडियो में या इससे पहले एक वीडियो बना चुके हैं, इस वीडियो में हम algebric method को फोकस करेंगे और इसके ज़रिए से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।
अब इन रिक्वायरमेंट को देखते हुए हमने क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है उसको डिज़ाइन किया है, जोएब लिमिटेड की हेडिंग दे दिया है, वर्कशीट बता दिया कि बना रहे हैं फैक्ट्री ओवरहेड के लिए, और algebric method भी यहाँ पे हमने लिख दिया। पार्टिकुलर्स के अंदर हमने जो डिपार्टमेंटल कॉस्ट चार्ज हुई थी प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम वो हमने यहाँ पे रिकॉर्ड कर ली। आ, किसके लिए, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ए बी और सर्विस डिपार्टमेंट एक्स वाई के लिए। और यहाँ पे अब हम सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, यानी कि Reciprocal Apportionment के जरिए algebric method को इस्तेमाल करते हुए, तो वो हम यहाँ पे अभी फिल करेंगे इसको। और साथ में करेंसी भी बता दी कि ये जहाँ पे जितने भी अमाउंट्स होंगी वो रुपीस के अंदर क्लासीफाई की गई हैं। अब चूंकि algebric method को यूज़ करते हुए हम एक्स और वाई की कॉस्ट को ए और बी के ऊपर चार्ज करेंगे और एक दूसरे के ऊपर भी चार्ज करनी है, ऑब्वियसली बात है, तो उसके लिए हम यहाँ पे एक अजम्पशन ले लेते हैं और वो ये लेते हैं कि लेट सपोज हमारे पास जो x होगा वो बराबर होगा किसके, कॉस्ट ऑफ डिपार्टमेंट x, और जो y होगा वो बराबर होगा किसके, कॉस्ट ऑफ डिपार्टमेंट y के। अब हम इस इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए x और y को हम एक इक्वेशन ड्राइव करते हैं, बनाते हैं और फिर उसको सॉल्व करते हैं। अब हमने जब इक्वेशन बनानी है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हम एक दफ़ा क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि उसमें बताया गया था कि जो डिपार्टमेंट Y की कॉस्ट है वो डिपार्टमेंट X को टेन परसेंट चार्ज की जाएगी, यानी कि डिपार्टमेंट X की टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी, इसकी जो अपनी कॉस्ट है ये वाली डिपार्टमेंट X की ग्यारह हज़ार सात सौ पचास, इसके अंदर प्लस हो जाएगी डिपार्टमेंट Y की जो टेन परसेंट कॉस्ट है वो, तो इस डिपार्टमेंट X की टोटल कॉस्ट आ जाएगी। इसके साथ साथ डिपार्टमेंट Y के लिए टोटल कॉस्ट क्या होगी, उसके लिए होगी ट्वेंटी परसेंट डिपार्टमेंट X की कॉस्ट और प्लस इसकी जो अपनी कॉस्ट है कितनी, पाँच हज़ार रुपये। तो इन चीज़ों को यूज़ करते हुए हम यहाँ पे इनके लिए इक्वेशन बना लेते हैं और हमारे पास कुछ इस तरीके से बनता है कि x हमारे पास बराबर हो जाता है, x है हमारे पास ग्यारह हज़ार सात सौ पचास रुपये प्लस टेन परसेंट ऑफ वाई, और इसके साथ साथ आ, हमारे पास जो वाई है वो हो जाएगा अपना फाइव थाउजेंड रुपीज़ इसके प्लस ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक्स। अब हम इस इक्वेशन को अगर इक्वेशन वन बोल दें और दूसरी वाली इक्वेशन को हम इक्वेशन टू बोल दें तो हमारे हम इसको आसानी के साथ सॉल्व कर सकते हैं। अब अगर हम अलजबरा की बात करें तो इन दो इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हमारे पास मुख्तलिफ मेथड है, लेकिन यहाँ पे अगर हम सब्सटीट्यूशन मेथड यूज़ करें, यानी कि अगर हम यहाँ पे जो हमारे पास x के अंदर y की वैल्यू दी हुई है ग्यारह हज़ार सात सौ पचास प्लस टेन परसेंट ऑफ वाई, तो इस y की सारी की सारी वैल्यू को अगर हम यहाँ पे पुट कर दें तो हमारे पास कुछ इस तरीके से सिनेरियो बनता है कि इसका इलेवन थाउजेंड सेवन फिफ्टी अपनी जगह पे आ जाता है, प्लस टेन परसेंट अपनी जगह पे आ जाता है, और ये जो y लिखा हुआ है इस y की जगह ये वाली पूरी वैल्यू जो है यहाँ पे हमने रिकॉर्ड कर दी है, यानी कि पाँच हज़ार प्लस ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक्स। तो जब हम इस वाली सारी इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आ जाता है कितना, इलेवन सेवन फिफ्टी अपनी जगह पे। अब अगर फाइव थाउजेंड रुपीज़ का टेन परसेंट लें तो वो पाँच सौ रुपये आ जाता है, और अगर ट्वेंटी परसेंट का टेन परसेंट ले तो ये हमारे पास टू परसेंट आ जाता है और एक्स जो है वो अपनी जगह पे आ जाएगा। अब हमने 20 परसेंट का 10 परसेंट किस तरह लेना है, तो सबसे पहले हम 20 परसेंट को लिख सकते हैं 0.2। अब अगर इसका 10 परसेंट लेना है तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें 10 परसेंट यानी 0.1 के साथ, तो आंसर हमारे पास आ जाएगा 0.02। अगर इसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो मल्टीप्लाई करेंगे 100 के साथ, तो ये हमारे पास आ जाएगा 2 और ये क्या होगा हमारे पास 2 परसेंट हो जाएगा। अब इसको फर्दर सॉल्व किस तरह करेंगे यानी आगे किस तरह बढ़ेंगे, तो हम 11,750 के अंदर 500 ऐड करेंगे और ये जो x है ये हमारे पास 100% है, क्योंकि ये 1x लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि ये x कितना है पूरा 100% है, और ये वाला जो 2x है टू परसेंट है, टू परसेंट एक्स है, ये यहाँ पे प्लस में है तो इस साइड पे जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा। Hundred x minus two percent x जो होगा वो कितना आ जाएगा, वो हमारे पास आ जाएगा 98% ऑफ एक्स, और ये इक्वल हो जाएगा किसके, ट्वेल्व टू फिफ्टी जो हमारे पास इन दो वैल्यूज़ को ऐड करने के बाद आया था। अब ये जो एक्स की वैल्यू अगर इतनी ट्वेल्व टू फिफ्टी नाइन्टी एट परसेंट है तो इस x की वैल्यू हंड्रेड परसेंट कितनी होगी, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें ट्वेल्व टू फिफ्टी जो कितनी है 98% है, इसको वहाँ पे जो 98% यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है x के साथ, तो इसको यहाँ पे आके हमें डिवाइड करना पड़ेगा। अगर 0.98 यानी 98% ले तो ये हमारे पास पूरा बन जाते हैं 12,500 यानी 12,500। तो यही जो वैल्यू है वो किसकी आएगी, वो x की वैल्यू आ जाती है। और यूँ हमने x is equal to twelve five hundred rupees यहाँ पे रिकॉर्ड कर लिया है। अब अगर y की वैल्यू फाइंड करनी है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें सिंपली ये जो हमारे पास x की वैल्यू आई है कितनी 1250, इसको हम यहाँ पे x की जगह पुट कर देते हैं और इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए y की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि y की जो वैल्यू है उसके अंदर हमने x की वैल्यू जब पुट की तो y अपनी जगह पे आ गया, 5000 भी अपनी जगह पे, 20% भी अपनी जगह पे, लेकिन x की जगह x की वैल्यू जो हमने फाइंड की थी 12500 वो हमने यहाँ पे पुट कर दिया। अब 500 प्लस ये 2500 किस तरीके से आया है, 5000 के अंदर जो ऐड किया हुआ है वो इस तरीके से आया है कि हमने यहाँ पे क्या किया है कि ट्वेल्व फाइव हंड्रेड जो था इसका हमने ट्वेंटी परसेंट यानी ज़ीरो पॉइंट टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये हमारे पास पच्चीस सौ रुपये आ गए हैं। जब हम इस पच्चीस सौ रुपये के अंदर हम ऐड कर देंगे अपना पाँच हज़ार रुपये जो वाई डिपार्टमेंट की ओरिजिनल कॉस्ट थी, तो इसकी टोटल कॉस्ट आ जाती है कितनी, सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़। हमने ये एक्स और वाई की वैल्यू जो है यहाँ पे हमने अब रिकॉर्ड कर ली है अपनी सिंप्लिसिटी के लिए। अब यहाँ पे अब क्या होगा जी, यहाँ पे हमारे पास एक्स और वाई की टोटल वैल्यू जब आ गई तो यहाँ क्वेश्चन के अंदर देखते हैं तो हमारे पास परसेंटेज है कि एक्स डिपार्टमेंट की जो टोटल कॉस्ट है फिफ्टी परसेंट ए को, थर्टी परसेंट बी को और ट्वेंटी परसेंट वाई को चार्ज होगी। और इसी तरीके से वाई डिपार्टमेंट के लिए बताया गया है कि जी एक्स डिपार्टमेंट को टेन परसेंट, फिफ्टी परसेंट बी को और फोर्टी परसेंट ए को चार्ज की जाएगी। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक्स डिपार्टमेंट की जो कॉस्ट है हमारे पास आ, हमारे पास कितनी आ रही थी इसकी कॉस्ट, यहाँ से हम देख लेते हैं बारह हज़ार पाँच सौ, इसको मल्टीप्लाई कर दिया अगर 0.5 यानी 50 परसेंट के साथ, तो ये हमारे पास आ जाता है 6250। ये हमारे लिए किस, हमारे पास किसकी आ गई है, प्रोडक्शन ए के लिए। जब हम सर्विस डिपार्टमेंट एक्स की कॉस्ट को चार्ज कर रहे होंगे तो हम हर एक डिपार्टमेंट की जो डिपार्टमेंट एक्स से चार्ज कॉस्ट जाएगी वो हम यहाँ पे रिकॉर्ड कर लेते हैं। ये सारी कॉस्ट हमने यहाँ पे रिकॉर्ड कर ली और एक्स डिपार्टमेंट जो है इसकी टोटल कॉस्ट माइनस ट्वेल्व फिफ्टी लिखी है, फाइव हंड्रेड लिखी है। वो क्यों लिखी, क्योंकि अभी हम वाई की भी जब कॉस्ट इसको चार्ज करेंगे तो ये वाई की जो आएगी वो और ये वाली जिसकी ओरिजिनल कॉस्ट थी ये मिलके बारह हज़ार पाँच सौ रुपये बन जाएंगे, उसको अभी हम देखते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन क्रिएट होती है अमूमन स्टूडेंट्स के लिए कि वो ये समझते हैं कि ये इस को किस तरीके से लेंगे, यानी y को x की कितनी चार्ज करेंगे। तो वो जिस तरह पहले क्वेश्चन में देखा था कि जो x डिपार्टमेंट की कॉस्ट है वो 20% y को चार्ज की जाएगी, तो ये हमने यहाँ पे 20% करनी है किसकी, ये जो इसकी टोटल कॉस्ट होगा इसका। इसी तरीके से अब हम y डिपार्टमेंट के लिए भी कॉस्ट को रिकॉर्ड करते हैं और वो परसेंटेज हम लेंगे 7500 की। अब हमने वाई डिपार्टमेंट की जो कॉस्ट थी जो चार्ज होती थी बाकी डिपार्टमेंट्स को वो हमने यहाँ पे रिकॉर्ड कर ली है। अब इसका जो इसकी जो टोटल कॉस्ट आई थी पचहत्तर सौ रुपये, इसका हमने टेन परसेंट यहाँ पे रिकॉर्ड किया, तो ये इसकी ओरिजिनल कॉस्ट और यहाँ से जो इसको कॉस्ट आई है डिपार्टमेंट वाई से वो डिपार्टमेंट एक्स की टोटल कॉस्ट बन जाती है बारह हज़ार पाँच सौ, जो हमने पहले ही रिकॉर्ड कर ली थी अपनी इक्वेशन के आंसर को देखते हुए। तो इस तरीके से जब हम यहाँ पे इसका टोटल लेते हैं तो डिपार्टमेंट ए के लिए पच्चीस हज़ार और डिपार्टमेंट बी के लिए पंद्रह हज़ार रुपये टोटल कॉस्ट आ जाती है और सर्विस डिपार्टमेंट्स के अंदर कोई भी कॉस्ट नहीं आती या इनका रेजिडुअल कुछ भी नहीं रहता, सारे का सारा प्रोडक्शन के ऊपर चार्ज हो जाता है। इसी तरीके से जब हमने रिपीटेड Apportionment method के तहत इस क्वेश्चन को सॉल्व किया था तो वहाँ पे भी हमारे पास टोटल आंसर जो आ रहा था वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और फिफ्टीन थाउजेंड ही आ रहा था। तो इसका मतलब ये हो गया कि कोई भी मेथड यूज़ करें आंसर के ऊपर फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस तरह आज की इस वीडियो के अंदर हमने सीखा कि algebric method को यूज़ करते हुए किस तरीके से Reciprocal Apportionment की जाती है।